नमस्कार दोस्तों, Learn With RJ में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों की सेमेस्टर परीक्षाएँ घोषित हो गई हैं और निश्चित तौर पे आप लोग थोड़े टेंशन में ज़रूर होंगे कि सिलेबस पूरा नहीं हुआ है, पढ़ाई कम हुई है और परीक्षाएँ बहुत जल्दी ली जा रही हैं। सही बात है, लेकिन चुनाव की मजबूरी की वजह से परीक्षाएँ जल्दी ली जा रही हैं। तो इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं हर संभव मदद करने की कोशिश करूँगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कराऊंगा ताकि आपका पेपर अच्छा हो। इसी क्रम में मैं आज आपके लिए Management Accounting paper one के एमसीक्यूज को लेकर आया हूं। आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, the term management accounting was first used in. Management accounting term को पहली बार किस ईयर में यूज किया गया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 1950। 1950 में पहली बार Management Accounting टर्म का यूज किया गया था। अगला प्रश्न है, प्रबंधकीय लेखा विधि है विषयगत, वस्तुनिष्ठ, विषयगत एवं वस्तुनिष्ठ दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, Management Accounting जो है सब्जेक्टिव माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही होगा, क्योंकि सब्जेक्टिव होने का मतलब ये है कि कुछ विशेष उद्देश्यों के आधार पे जब किसी चीज़ को तैयार किया जाता है तो वो सब्जेक्टिव कहा जाता है। तो प्रबंधकीय लेखाविधि प्रबंधकों की मदद के लिए जहां उनको आवश्यकता होती है डेटा प्रोवाइड करने का काम करता है, इसलिए ये सब्जेक्टिव है। अगला प्रश्न देखिए, प्रबंधकीय लेखांकन संबंधित है लेखांकन समंकों के अभिलेखन से, लागत समंकों के अभिलेखन से, लेखांकन समंकों के प्रस्तुतिकरण से या इन सभी से। तो Management Accounting रिकॉर्डिंग यानी अभिलेखन से तो बिल्कुल भी संबंधित नहीं हो सकता है, क्योंकि अभिलेखन से संबंधित होता है फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कुछ हद तक कॉस्ट अकाउंटिंग। तो यहाँ पे लेखांकन समंकों के प्रस्तुतिकरण से Management Accounting का पूरा संबंध है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। यहाँ पे Management Accounting में मैनेजमेंट की आवश्यकताओं को ध्यान में रख के फाइनेंशियल डेटा और कॉस्ट के डेटा को कुछ इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है जिससे मैनेजमेंट को डिसीजन मेकिंग करने में सहायता मिले। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, प्रबंधकीय लेखांकन का प्रयोग है the use of management accounting is वैधानिक रूप से बाध्यकारी यानी लीगली ऑब्लिगेटरी, अनिवार्य यानी कंपलसरी, ऐच्छिक ऑप्शनल या कुछ उपक्रमों के लिए अनिवार्य और कुछ के लिए ऐच्छिक। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऐच्छिक। यानी Management Accounting को अपनाना ऑप्शनल होता है। ऐसा कोई भी कानून नहीं है जो ये कहता हो कि Management Accounting को अपनाना आपके लिए कंपलसरी है, चाहे आप किसी भी तरीके के उपक्रम हो, ठीक है ना, बड़े उपक्रम हो छोटे उपक्रम हो, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल होता है। मैनेजमेंट के इच्छा के ऊपर है कि वो इसे अपनाएगा कि नहीं अपनाएगा। अगला प्रश्न है, प्रबंधकीय लेखाविधि अधिक सचेत है। Management accounting is highly sensitive to सरकारी आवश्यकताओं के प्रति, विनियोक्ताओं की आवश्यकताओं के प्रति, प्रबंधकीय आवश्यकताओं के प्रति या इन सभी के प्रति। तो जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, प्रबंधकीय लेखाविधि प्रबंधकीय आवश्यकताओं के प्रति ज़्यादा सचेत होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबंधकीय लेखाविधि प्रबंध की सहायता करती है। Management accounting helps the management. केवल नियोजन में, ओनली इन प्लानिंग, केवल निर्देशन में, ओनली इन डायरेक्शन, केवल नियंत्रण में, ओनली इन कंट्रोल, या नियोजन, निर्देशन एवं नियंत्रण सभी में। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। मैनेजमेंट के जितने भी क्रियाविधि होती है उन सभी में Management Accounting कुछ ना कुछ सहयोग करती है। डिसीजन मेकिंग में सबसे ज़्यादा हेल्प करती है। इसके अलावा प्लानिंग करने में, डायरेक्शन करने में और कंट्रोल करने में भी इसका काफ़ी योगदान रहता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा प्रबंधकीय लेखाविधि का उपकरण नहीं है? Which of the following is not the tool of management accounting? मानव संसाधन लेखांकन, ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग, प्रमाप लागत विधि, स्टैंडर्ड कास्टिंग, बजटरी नियंत्रण, बजटरी कंट्रोल और निर्णय लेखांकन, डिसीजन अकाउंटिंग। तो यहाँ पे देखिए, निर्णय लेखांकन, बजटरी नियंत्रण और प्रमाप लागत विधि, ये तीनों आपने पढ़ा हुआ है कि ये तीनों जो है आपके Management Accounting का एक टूल के रूप में आपने पढ़ा है। लेकिन मानव संसाधन प्रबंध ये एक अलग चीज़ है, इसका Management Accounting से कोई रिलेशन नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबंधकीय लेखांकन मूलतः संबंधित है चयन की समस्या से, कारण परिणाम के संबंधों से, व्यवहारों के अभिलेखन से या केवल ए और बी से। तो अभी मैंने बताया कि व्यवहारों के अभिलेखन से तो इसका कोई संबंध नहीं है। हाँ, चयन की समस्या यानी प्रॉब्लम ऑफ चॉइस मेकिंग और कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, इन दोनों से Management Accounting संबंधित होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। देखिए, मैनेजमेंट के सामने कई सारे विकल्प होते हैं, अब उनमें से सही विकल्प को चुनने में Management Accounting जो है सहायता करता है। तो चयन की समस्या में हेल्प किया कि नहीं किया। और दूसरी ओर संस्था के संचालन के कार्यक्रम में बहुत सारे इवेंट ऐसे होते हैं जिसके बारे में मैनेजमेंट को समझना ज़रूरी होता है कि कोई घटना हुई तो क्यों हुई, उसका रीज़न क्या है, और उस घटना को समझने के लिए कारण परिणाम का रिलेशन बैठाना पड़ता है और ये काम Management Accounting करता है, इसमें सहायता करता है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रबंध लेखाविधि एक फ्रेमवर्क है। Management Accounting is a framework for लेखांकन के लिए, फॉर अकाउंटिंग, लागत लेखांकन के लिए, फॉर कॉस्टिंग, निर्णय के लिए, फॉर डिसीजन मेकिंग या प्रबंध के लिए, फॉर मैनेजमेंट। तो यहाँ पे आपका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, निर्णय लेने के लिए, फॉर डिसीजन मेकिंग जो है Management Accounting एक फ्रेमवर्क के रूप में काम करता है, एक पूरी व्यवस्था के रूप में काम करता है, क्योंकि निर्णयन जो है वो सबसे महत्वपूर्ण होता है किसी भी बिजनेस को आगे बढ़ाने में या उसके डाउन होने में। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रबंधकीय लेखांकन की विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? Who was the originator of the management accounting concept? तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, जेम्स एच ब्लिस। इन्होंने Management Accounting के बारे में सबसे पहले बताया था और इस विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम इन्होंने किया था। अगला प्रश्न है, वित्तीय विवरण शब्द में शामिल है। The term financial statement includes statement of profit and loss, statement of profit and loss and balance sheet, only balance sheet या ओनली इनकम स्टेटमेंट। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। वित्तीय विवरण में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट दोनों ही चीज़ें शामिल होती हैं। ये तो आप इंटर के लेवल से पढ़ते हुए आ रहे हैं। अगला प्रश्न है, आर्थिक चिट्ठे का प्रारूप होता है। The form of balance sheet is समतल यानी हॉरिजॉन्टल, लंबवत यानी वर्टिकल, समतल या लंबवत, समतल एवं लंबवत। तो यहाँ पे आपका थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे समतल एवं लंबवत भी दिया है और समतल या लंबवत भी दिया है। ठीक है, तो इन दोनों पे आपको ध्यान देना है। भाई समतल भी होता है बैलेंस शीट, हॉरिजॉन्टल भी बनाते हैं हम, वर्टिकल भी बनाते हैं, यानी किसी एक को हम नहीं ले सकते, दोनों को शामिल करना है तो समतल या लंबवत ज़्यादा सही होगा, क्योंकि बैलेंस शीट तो एक ही बनाएंगे ना, क्या तो वर्टिकल बनाएंगे या हॉरिजॉन्टल बनाएंगे, बनाया दोनों तरीके से जा सकता है, लेकिन दोनों एक साथ आप नहीं बनाएंगे। एवं दिया है यहाँ पे, समतल एवं लंबवत, दोनों को एक साथ आपको क्योंकि नहीं बनाया जाता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चालू संपत्ति में शामिल नहीं है, यहाँ नहीं शब्द दिया है, चालू संपत्ति में क्या शामिल नहीं है? स्टॉक, देनदार, कार या पूर्वदत्त व्यय। तो आप जानते हैं स्टॉक जो है करेंट एसेट में आता है, डेटर्स भी आते हैं, प्रीपेड एक्सपेंसेस भी आते हैं, लेकिन कार जो है एक फिक्स्ड एसेट है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा कि कार एक चालू संपत्ति नहीं है। अगला प्रश्न है, लाभ हानि खाता इसके नाम से भी जाना जाता है, यानी profit and loss account is also known as statement of earning, statement of income, statement of operation या ऑल ऑफ द एबव। तो देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को चारों नाम से बुलाया जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी कहा जाता है और स्टेटमेंट ऑफ इनकम भी कहा जाता है। ये दोनों तो बहुत पॉपुलर नाम है। इसके अलावा इसे कई लोग स्टेटमेंट ऑफ अर्निंग भी कहते हैं, स्टेटमेंट ऑफ ऑपरेशन भी कहते हैं। तो इस आधार पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा कि इन चारों ही नामों से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, वित्तीय विवरण किसका सारांश प्रस्तुत करते हैं? Financial statement provide the summary of खातों का अकाउंट्स, संपत्तियों का एसेट, दायित्वों का लाइबिलिटीज या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा खातों का। ऐसे तो आप कहेंगे कि संपत्ति और दायित्व का बैलेंस शीट दिखाता है, लेकिन वो सारांश तो खाते का ही होता है ना, एसेट और लाइबिलिटी को दिखाता है वो, लेकिन वो समरी तो अकाउंट का ही होता है, किसी एसेट का भी कोई खाता बना होगा ना, उसी की समरी तो दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट आर वित्तीय विवरण होते हैं अनुमानित तथ्य, एस्टिमेटेड फैक्ट, प्रत्याशित तथ्य, एंटिसिपेटेड फैक्ट, अभिलिखित तथ्य यानी रिकॉर्डेड फैक्ट, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। तो देखो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है ना रिकॉर्डेड फैक्ट होता है, अभिलिखित तथ्य होता है। जब भी कोई ट्रांजैक्शन होता है तो अकाउंटिंग की शुरुआत ही रिकॉर्डिंग से होती है, इसलिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो भी डेटा जाएगा वो रिकॉर्डेड होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं, क्षैतिज विश्लेषण को इस नाम से भी जाना जाता है। Horizontal analysis is also known as dynamic analysis, time series analysis, interfirm analysis या ऑल ऑफ द एबव। तो देखो, क्षैतिज विश्लेषण यानी एक ऐसा विश्लेषण जिसमें हम पीएल अकाउंट और बैलेंस शीट से कई आइटम्स को लेते हैं और पिछले कई साल के डेटा को एक साथ लिखकर उसको कंपैरेटिव स्टडी करते हैं, तो इसे हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल एनालिसिस। ठीक है, तो इसे डायनेमिक एनालिसिस भी कहा जाता है क्योंकि टाइम के साथ इसे एनालाइज किया जा रहा है। टाइम सीरीज एनालिसिस भी कहा जाता है क्योंकि कई टाइम पीरियड को एक साथ एनालाइज किया जाता है। इंटरफर्म एनालिसिस भी कहा जाता है क्योंकि एक ही फर्म के डेटा को अलग-अलग साल के एक ही फर्म के डेटा को कंपेयर किया जा रहा है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ठीक है, इसके बाद लंबवत विश्लेषण को जाना जाता है। गतिशील विश्लेषण ये तो नहीं होगा, स्थिर विश्लेषण ये सही है, आंतरिक विश्लेषण नहीं। जब वर्टिकल एनालिसिस करते हैं तो ज़रूरी नहीं है हम इंटरनल एनालिसिस ही करें और इनमें से कोई नहीं, तो ऐसा तो होगा ही नहीं क्योंकि स्थिर विश्लेषण के नाम से इसे जाना जाता है। वर्टिकल एनालिसिस को स्टैटिक एनालिसिस भी कहते हैं, जबकि हॉरिजॉन्टल एनालिसिस को डायनेमिक एनालिसिस के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक अंशधारी द्वारा वित्तीय विवरणों का विश्लेषण उदाहरण है। The analysis of financial statement by a share holder is an example of internal analysis, external analysis, vertical analysis या हॉरिजॉन्टल एनालिसिस। तो देखो, अंशधारी जो है ना वो व्यवसाय के प्रबंध से अलग होता है, यानी व्यवसाय में काम करने वाले व्यक्तियों से वो अलग है। वो व्यवसाय का मालिक तो जरूर है, लेकिन व्यवसाय के जो अंदर संगठन है उसका हिस्सा वो नहीं होता है। इसलिए यदि एक अंशधारी वित्तीय विवरण का विश्लेषण करता है तो उसे एक्सटर्नल एनालिसिस कहा जाएगा, बाह्य विश्लेषण कहा जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रवृत्ति अनुपात और प्रवृत्ति प्रतिशत प्रयोग किए जाते हैं प्रावेगिक विश्लेषण में यानी डायनेमिक एनालिसिस में, स्थैतिक विश्लेषण यानी स्टैटिक एनालिसिस में, क्षैतिज विश्लेषण यानी हॉरिजॉन्टल एनालिसिस में, या फिर लंबवत विश्लेषण वर्टिकल एनालिसिस में। तो ट्रेंड रेशियो और ट्रेंड परसेंटेज ये दोनों ट्रेंड एनालिसिस से रिलेटेड हैं और ट्रेंड एनालिसिस जो है क्षैतिज विश्लेषण की एक टेक्निक है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, वित्तीय विवरणों की तुलना व्यवसाय के किसकी प्रवृत्ति को इंगित करता है? Comparison of financial statement indicate the trend of what of the business. लाभदायकता यानी प्रॉफिटेबिलिटी, निष्पादन क्षमता यानी परफॉर्मेंस, वित्तीय स्थिति यानी फाइनेंशियल पोजीशन या उपरोक्त सभी ऑल ऑफ the above. तो देखो, वित्तीय विवरणों की तुलना जब की जाती है तो प्रॉफिटेबिलिटी भी बताएगा। जब पीएल अकाउंट का कंपैरिजन करोगे प्रॉफिटेबिलिटी बताएगा। इसके बाद यदि आप संस्था के लाभ वगैरह के आपस में कंपैरिजन करते हैं या पेमेंट के पोजीशन की आपस में कंपैरिजन करते हैं तो यह निष्पादन क्षमता को भी बताएगा। यदि बैलेंस शीट में दिए गए एसेट और लाइबिलिटीज को आप कंपेयर करेंगे तो फाइनेंशियल पोजीशन की प्रवृत्ति को भी बताएगा। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा कि वित्तीय विवरणों की तुलना करने से तीनों ही तरीके के प्रवृत्तियों को आपस में कंपेयर करके देखा जा सकता है। अगला प्रश्न है, वित्तीय विवरणों के विश्लेषण में शामिल होता है व्यापारिक खाता, trading account, PL account, balance sheet या ये सभी। तो भाई वित्तीय विवरणों के विश्लेषण में सभी शामिल होते हैं। यहाँ पे अभी हमने देखा प्रॉफिटेबिलिटी को देखने के लिए पीएल अकाउंट यूज होगा, निष्पादन क्षमता को पीएल और बैलेंस शीट को मिलाकर देखा जाएगा शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में, वित्तीय स्थिति को बैलेंस शीट के माध्यम से देखा जाएगा। तो यहाँ पे भी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अब आ जाता है अनुपात विश्लेषण, आइए देखते हैं। स्कंध आवर्त अनुपात है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो इज तरलता अनुपात लिक्विडिटी रेशियो, लाभदायकता अनुपात प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो, शोधन क्षमता अनुपात सॉल्वेंसी रेशियो या क्रियाशीलता अनुपात एक्टिविटी रेशियो। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो एक एक्टिविटी रेशियो होता है। ये एक्टिविटी के स्तर को बताता है कि कितना अच्छा तरीके से बिजनेस एक्टिविटी चल पा रही है। अगला प्रश्न है, यदि संचालन अनुपात सत्तर परसेंट है तो शुद्ध लाभ अनुपात कितना होगा? तो यहाँ देखिए ऑपरेटिंग रेशियो का फार्मूला जो होता है वो होता है cost of goods sold plus operating expenses upon net sales. ये बताता है कि जो माल हमने बेचा है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड यानी माल को बेचने की लागत कितनी आई, डायरेक्ट हमारा कितना खर्चा हुआ माल खरीदने में या बनाने में। इसके अलावा उसे बेचने के दौरान ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज हमारा कितना लगा, यानी ये एक तरीके से टोटल कॉस्ट को डिनोट करता है। और सेल्स में से कॉस्ट का कितना रेशियो है, यहाँ पे ऑपरेटिंग रेशियो ये बताता है। दूसरी ओर नेट प्रॉफिट रेशियो का फार्मूला होता है नेट प्रॉफिट अपॉन सेल्स या net sales multiplied by hundred, ठीक है। ये बताता है कि हमने जो बिक्री की उसमें लाभ का परसेंटेज कितना है। तो कभी भी operating ratio plus net profit ratio, ये दोनों मिला के हमेशा हंड्रेड परसेंट होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमें दे दिया कि ऑपरेटिंग रेशियो सत्तर परसेंट है, तो निश्चित तौर पे नेट प्रॉफिट रेशियो कितना होगा, तीस परसेंट होगा, तभी तो हंड्रेड परसेंट पे हम पहुँच पाएंगे। यानी ये कॉस्ट का रेशियो है कि सेल्स में कॉस्ट का हिस्सा कितना है, और ये प्रॉफिट का रेशियो है कि सेल्स में प्रॉफिट का कितना हिस्सा है, ठीक है। ये दोनों मिला के हमेशा सेल्स के बराबर हंड्रेड परसेंट होते हैं। तो यहाँ पे जब सेवेंटी परसेंट ऑपरेटिंग रेशियो है तो निश्चित तौर पे थर्टी परसेंट आपका नेट प्रॉफिट रेशियो होगा। अगला प्रश्न है, चालू अनुपात का आदर्श स्तर है, ideal level of current ratio is. तो करंट रेशियो का जो आइडियल लेवल माना जाता है वो टू इस टू वन माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, तरल या त्वरित संपत्ति यानी लिक्विड या क्विक एसेट में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं। तो देखो क्विक एसेट में प्रीपेड एक्सपेंसेज और इन्वेंट्रीज यानी स्टॉक को शामिल नहीं किया जाता है। जब करेंट एसेट में से इन्वेंट्रीज यानी स्टॉक भी कहते हैं इसे और प्रीपेड एक्सपेंसेज इन दोनों को माइनस किया जाता है तब हमें क्विक एसेट या लिक्विड एसेट का पता चलता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आवर्त अनुपात प्रबंध की सहायता करते हैं संसाधनों के प्रबंध में, कार्य निष्पादन के मूल्यांकन करने में, वित्त का नियोजन करने में या उपर्युक्त सभी। तो देखो आवर्त अनुपात ये बताता है कि कितनी जल्दी जल्दी हम अपने वर्किंग कैपिटल को बदल पा रहे हैं, कितनी जल्दी जल्दी हम माल को बेचकर नया माल खरीद रहे हैं। तो ये निष्पादन का मूल्यांकन करता है, परफॉर्मेंस का मूल्यांकन करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरल संपत्तियों में कौन सा शामिल नहीं है? स्कंध यानी इन्वेंट्रीज, व्यापारिक प्राप्ति यानी ट्रेड रिसीवेबल, इसमें आपका डेटर्स और बिल्स रिसीवेबल आ जाएंगे, बैंक में रोकड़ कैश एट बैंक या हस्तगत रोकड़ कैश इन हैंड। तो देखो ये एकदम तरल है, ये उससे थोड़ा कम तरल है। ट्रेड रिसीवेबल को भी काफ़ी हद तक तरल माना जाता है, लेकिन इन्वेंट्रीज और प्रीपेड एक्सपेंसेज को तरल नहीं माना जाता है, लिक्विड नहीं माना जाता है। और यहाँ पे यही पूछा है कि कौन सा शामिल नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, न्यूमेरिकल फिर आ गया। लेनदार चालीस हज़ार रुपये हैं, प्राप्य विपत्र यानी कि बिल्स रिसीवेबल है ट्वेंटी थाउजेंड, वर्ष की उधार बिक्री है दो लाख चालीस हज़ार, क्रेडिट सेल हमने किया है दो लाख चालीस हज़ार। अब ये कह रहे हैं औसत वसूली अवधि माह में ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान है। एवरेज कलेक्शन पीरियड, इसका फार्मूला होता है डेटर्स प्लस बिल्स रिसीवेबल, दोनों को जोड़ दिया जाता है और इसे डिवाइड कर दिया जाता है नेट क्रेडिट सेल्स से और मल्टीप्लाई कर दिया जाता है, यदि महीने में पूछा है तो बारह से और यदि दिन में पूछा हो तो तीन सौ पैंसठ से। तो यहाँ पे देखिए डेटर्स हमारे चालीस हज़ार हैं और बिल्स रिसीवेबल हमारा बीस हज़ार है। उधार बिक्री हमने की है दो लाख चालीस हज़ार रुपये की और महीने में पूछा है कि औसत वसूली अवधि क्या है, तो चालीस और बीस हज़ार मिला के हो जाएंगे साठ हज़ार। साठ हज़ार को जब दो लाख चालीस हज़ार से डिवाइड करोगे तो ये चार बार में कटेगा। अब ये बारह को चार से काट दो, ये आ जाएगा तीन महीने। तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी आपका तीन महीने, थ्री मंथ सही हो जाएगा। आया समझ में? अगला प्रश्न है, तरलता की सबसे कड़ी जांच होती है, most rigorous test of liquidity is current ratio, absolute liquidity ratio, quick ratio या ऑल ऑफ द एबव। तो तरलता की सबसे सख्त जांच जो है एब्सोल्यूट लिक्विडिटी रेशियो में होती है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। देखो चालू अनुपात होता है current asset upon current liability. सभी प्रकार की करेंट एसेट को लेंगे, सभी प्रकार की करेंट लाइबिलिटी को लेंगे। इसका आदर्श जो रेशियो है वो टू इस टू वन माना जाता है। तरल अनुपात, इसमें क्या किया जा-, जाता है, करेंट एसेट में से प्रीपेड एक्सपेंसेज और स्टॉक, इन दो चीज़ों को माइनस कर दिया जाता है, तो ये हो जाता है लिक्विड एसेट, और करंट लाइबिलिटी से डिवाइड कर दिया जाता है तो हमें मिलता है तरल अनुपात। इसका आदर्श अनुपात होता है वन इस टू वन, ठीक है। और एब्सोल्यूट लिक्विडिटी रेशियो में केवल कैश और बैंक को लिया जाता है, बाकी सारी करेंट एसेट भी छोड़ दी जाती हैं और इसमें करंट लाइबिलिटी को डिवाइड किया जाता है, तो इसका आदर्श अनुपात माना जाता है zero point five is to one, ठीक है। तो सबसे रिगरस जो टेस्ट है लिक्विडिटी का वो एब्सोल्यूट लिक्विडिटी रेशियो होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा अनुपात जितना ही ऊंचा होता है उतना ही अनुकूल होता है? यह बात लागू नहीं होती है।
ये देखो यहाँ पे घुमा के पूछा है, कौन अनुपात जितना ऊंचा होता है उतना ही अनुकूल होता है, यह बात लागू नहीं होती है, यानी ये अनुकूल नहीं होगा, प्रतिकूल होगा। कौन सा अनुपात प्रतिकूल होगा ये पूछा है। शुद्ध लाभ अनुपात, स्कंध आवर्त अनुपात, संचालन अनुपात या नन ऑफ द दीज. तो देखो नेट प्रॉफिट रेशियो जो है, नेट प्रॉफिट जितना ज़्यादा होगा उतना ही अनुकूल होगा। स्कंध आवर्त जितना ज़्यादा ऊंचा होगा उतना ही अनुकूल होगा। कितनी बार हमारा स्टॉक साल में जो है टर्न हो जा रहा है, कितनी बार हम अपने स्टॉक को बेच पा रहे हैं एवरेज स्टॉक को, तो ये भी जितना ज़्यादा होगा उतना अनुकूल है। नेट प्रॉफिट भी जितना ज़्यादा होगा उतना अनुकूल है। लेकिन संचालन अनुपात दिखाता है कि हमारे खर्चे कितने ज़्यादा हैं, तो ये संचालन अनुपात यदि ज़्यादा होगा तो ये अनुकूल नहीं होगा, और यही पूछ रहा है कि कौन सा नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कलेक्शन ऑफ डेटर्स यानी देनदारों का संग्रह चालू अनुपात को बढ़ाता है, चालू अनुपात को घटाता है, चालू अनुपात पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है या उपर्युक्त सभी। यानी हमारे डेटर्स जो हैं यदि वो हमें पेमेंट करते हैं तो इससे चालू अनुपात पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो चालू अनुपात क्या होता है, current asset upon current liability. यहाँ पे देखो कि करेंट एसेट में कैश भी आता है जो हमें डेटर्स देंगे और डेटर्स भी आते हैं। अब यहाँ पे डेटर्स यदि हमें पेमेंट करते हैं तो ये डेटर्स का अमाउंट कम हो जाएगा क्योंकि उन्होंने पेमेंट कर दिया, कैश का अमाउंट बढ़ जाएगा क्योंकि कैश हमें मिल गया। लेकिन करेंट एसेट पे इसका कोई प्रभाव पड़ा क्या? यहाँ जितना कम हुआ उतना ही यहाँ पे बढ़ भी गया, तो करेंट एसेट पे कोई प्रभाव पड़ा नहीं और करेंट लाइबिलिटी पे तो कोई प्रभाव यहाँ है ही नहीं। तो इसकी वजह से यहाँ पे सही ऑप्शन होगा चालू अनुपात पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक करेंट एसेट कम हो रही है वहीं दूसरी करेंट एसेट सेम अमाउंट से बढ़ जा रही है, तो चालू अनुपात बिल्कुल भी परिवर्तित नहीं होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ब्याज एवं कर के पश्चात लाभ का प्रयोग किस प्रत्यय की गणना में किया जाता है? Profit after interest and tax is used in the calculation of the return of total asset, capital employed, share holder fund या ऑल ऑफ द एबव. ब्याज एवं कर के पश्चात का लाभ अंशधारियों के कोष से प्रत्याय निकालने के लिए यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि अंशधारकों को पेमेंट जो किया जाता है वो सारे खर्चे, सारे टैक्स, सारे ब्याज को चुकाने के बाद सबसे आखिरी में किया जाता है। तो जब अंशधारियों को क्या रिटर्न मिला इसको निकाला जाएगा, तो ये सारे जितने भी ब्याज के कर के खर्चे हैं उनको घटाने के बाद जो लाभ बच जाएगा उससे पता चलेगा कि उनको कितना रिटर्न मिल रहा है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न फिर न्यूमेरिकल है। चालू अनुपात है two point seven is to one, quick ratio है one point eight is to one, चालू दायित्व है साठ हज़ार रुपये, तो स्टॉक की वैल्यू क्या होगी? तो यहाँ पे आप देखें चालू अनुपात two point seven is to one है, यानी current asset upon current liability हमें दे दिया 2.7 के बराबर है। और दूसरी ओर कह रहा है कि त्वरित अनुपात 1.8 है, क्विक रेशियो, यानी करेंट एसेट में से जब स्टॉक को माइनस कर दिया जाता है तो क्विक एसेट मिल जाती है और नीचे तो करेंट लाइबिलिटी ही रहती है। ये दिया हुआ है 1.8 है और हमें बता दिया करेंट लाइबिलिटी साठ हज़ार रुपये के बराबर है। तो अब ये पूछ रहा है स्टॉक की वैल्यू निकालिए, कैसे निकालेंगे? देखो यहाँ सी एल दोनों में दिया हुआ है साठ हज़ार रुपये, तो सी ए कितना होगा, करेंट एसेट हमारी कितनी होगी, two point seven multiplied by साठ हज़ार, ये अमाउंट होगा एक लाख बासठ हज़ार रुपये। C A minus stock upon C L, ये दिया हुआ है one point eight, C L का अमाउंट इधर ले जाएंगे तो C A minus minus stock हो जाएगा one point eight multiplied by sixty thousand, तो ये अमाउंट हमारा होगा एक लाख आठ हज़ार। अब इन दोनों इक्वेशन को घटा दो, पहले इक्वेशन में से दूसरे को घटा दो, सी ए में से सी ए जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। अब सी ए में से स्टॉक को माइनस करेंगे तो स्टॉक बचेगा, यहाँ माइनस का साइन प्लस हो जाता है और प्लस का साइन माइनस हो जाता है जब एक इक्वेशन में से दूसरे इक्वेशन को घटाते हैं, तो C A minus C A nil और स्टॉक का प्लस में साइन आ गया स्टॉक, और यहाँ पे ये माइनस हो गए, एक लाख बासठ हज़ार में से एक लाख आठ हज़ार घटा देंगे, कितना बचेगा, चौवन हज़ार रुपये। कौन से ऑप्शन में दिया है चौवन हज़ार? Option number B, option number B हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। संचालन अनुपात है profitability ratio, activity ratio, solvency ratio या नन ऑफ these. तो संचालन अनुपात जो है लाभदायकता अनुपात में आता है, हालांकि ये खर्चों के रेशियो को दिखाता है, लेकिन खर्चे के रेशियो को जब जानेंगे तभी तो हम प्रॉफिट का भी रेशियो निकाल पाएंगे, तो इसलिए लाभदायकता अनुपात के कैटेगरी में इसे रखा जाता है। तो चलिए अगला प्रश्न देखिए, आदर्शतम अम्ल परीक्षण अनुपात क्या होता है, आइडल एसिड टेस्ट रेशियो। तो जो क्विक रेशियो होता है उसी को एसिड टेस्ट रेशियो भी कहा जाता है, liquid asset upon current liabilities. और इसका सही अनुपात यानी आदर्श अनुपात होता है वन इस टू वन, मैंने अभी आपको बताया है। अगला प्रश्न है, सामान्यतया किस अनुपात की गणना परसेंटेज में की जाती है?
तो देखिए प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो जितने भी होते हैं ना, उनकी गणना परसेंटेज में की जाती है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सामान्यतया किस अनुपात की गणना गुने में की जाती है? Commonly which ratio is calculated in times. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। जितना भी एक्टिविटी रेशियो है, क्रियाशीलता अनुपात है, इसकी गणना जो है गुने में की जाती है। अगला प्रश्न है, किस अनुपात में एक अवयव एक में परिवर्तित किया जाता है? लाभदायकता अनुपात, क्रियाशीलता अनुपात, वित्तीय स्थिति अनुपात और उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न फिर न्यूमेरिकल है, यदि वर्ष की शुद्ध बिक्री दो लाख पचास हज़ार रुपये है, देनदार पचास हज़ार के हैं, तो औसत वसूली अवधि क्या होगी? If the net sales of the year two lakh fifty thousand and debtors are fifty thousand, then average collection period will be. तो एवरेज कलेक्शन पीरियड का फार्मूला अभी मैंने बताया था, debtors plus bills receivable upon net credit sales multiplied by three sixty five. यहाँ दिन में पूछा है इसलिए थ्री सिक्सटी फाइव हो जाएगा। तो बिल्स रिसीवेबल का अमाउंट हमें दिया ही नहीं है, डेटर्स का अमाउंट ले लेंगे fifty thousand upon credit sales हमारी है दो लाख पचास हज़ार रुपये और मल्टीप्लाइड बाई थ्री सिक्सटी फाइव। पचास हज़ार से दो लाख पचास हज़ार को काटेंगे पाँच बार में, अब इस पाँच से तीन सौ पैंसठ को काटेंगे तो ये हो जाएगा सात पच्चीस पैंतीस और तीन, तिहत्तर दिन। ठीक है, यहाँ पे तिहत्तर का ऑप्शन दिया है ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, विनियोग हो सकता है चालू संपत्ति करेंट एसेट, गैर चालू संपत्ति नॉन करेंट एसेट, अदृश्य संपत्ति इंटेंजिबल एसेट, या ऑप्शन नंबर डी में दिया है ए या बी कुछ भी। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्यों? इन्वेस्टमेंट यदि शॉर्ट टर्म है, शॉर्ट टर्म का मतलब क्या है, एक साल से कम अवधि का, एक वर्ष से कम अवधि का है तो ये चालू संपत्ति माना जाता है। और यदि ये लॉन्ग टर्म हो, यानी कोई शेयर डिबेंचर या कोई भी ऐसी संपत्ति हमने इन्वेस्टमेंट की है और वो एक साल से अधिक अवधि के लिए की गई है, तो ऐसे केस में वो लॉन्ग टर्म एसेट माना जाएगा, यानी गैर चालू संपत्ति माना जाएगा। ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट कितने समय के लिए किया गया है इसके ऊपर निर्भर होता है उसका नेचर। तो यहाँ पे ए और बी दोनों में कोई भी हो सकता है।
चालू संपत्ति के रूप में भी हो सकता है इन्वेस्टमेंट और फिक्स्ड एसेट के रूप में भी हो सकता है या नॉन करेंट एसेट के रूप में भी हो सकता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मद गैर चालू संपत्ति है? गैर चालू का मतलब क्या है? कौन सी फिक्स्ड एसेट है? ठीक है, नॉन करेंट एसेट यानी जो फिक्स्ड एसेट हो। तो ट्रेड इन्वेस्टमेंट ये तो फिक्स भी हो सकता है, चालू भी हो सकता है, बाकी ऑप्शन हमें देखना पड़ेगा। बिल्स रिसीवेबल जो है ये चालू होते हैं, ये फिक्स्ड होंगे नहीं, डेटर्स भी चालू होते हैं, प्रीपेड एक्सपेंसेस भी चालू होते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट चालू भी हो सकता है और अस्थाई भी हो सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए ही सबसे उपयुक्त ऑप्शन है, ये ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, क्रय के कारण गैर चालू संपत्ति में वृद्धि का परिणाम होता है। कोष का स्रोत, कोष का प्रयोग या इनमें से कोई नहीं। Increase in non current asset due to purchase. भाई जब कोई चीज़ हम परचेज करेंगे तो फंड हमारे पास से जाएगा ना। फंड का मतलब क्या होता है? Current asset minus current liabilities, इसी को कहते हैं वर्किंग कैपिटल और इसी को दूसरे शब्दों में कहते हैं फंड। ठीक है, तो करेंट एसेट का मतलब हो गया कैश, बैंक या कोई भी ऐसी चीज़ जो एक साल के अंतर्गत हम कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो कोष का प्रयोग का मतलब क्या है कि करेंट एसेट को हमने यूज कर लिया। अब कोई संपत्ति खरीदेंगे जब हम, तो क्या तो कैश में खरीदेंगे, करेंट एसेट है। किसी संपत्ति को उधार खरीदा, हमारे क्रेडिटर्स बढ़ जाएंगे, करेंट लाइबिलिटी है। तो जब एक और कोई फिक्स्ड आइटम हो, फिक्स्ड एसेट हो या फिक्स लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी हो और दूसरी ओर कोई करेंट आइटम हो, तभी फंड का बहाव होता है। तो किसी संपत्ति को क्रय करने में एप्लीकेशन ऑफ फंड होगा, कोष का प्रयोग होगा। जब कोई चीज़ खरीदेंगे तो हमें कोष खर्च करना पड़ेगा, फंड को यूटिलाइज करना पड़ेगा। ठीक है, इसके बाद देखिए, व्यापारिक विनियोग का विक्रय संकेत करता है। Sales of the trade investment indicate चल संपत्ति में परिवर्तन, कोष का प्रयोग या कोष का स्रोत। विनियोग का जब विक्रय करेंगे तो उसके बदले में हमें कैश मिलेगा, यानी ये सोर्स ऑफ फंड होगा। कैश जो है करेंट एसेट है और जब हम इन्वेस्टमेंट को बेचेंगे तो ये सोर्स ऑफ फंड माना जाएगा। इसके बाद देखिए, ऋण पत्र के निर्गमन द्वारा ख्याति का क्रय है। Purchase of goodwill by issue the debenture is source of fund, application of fund, no flow of fund. तो देखो डिबेंचर ये क्या होता है? ये होता है लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी और दूसरी ओर है गुडविल।
गुडविल क्या होता है? फिक्स्ड एसेट। तो आप जानते हैं कि फंड का फ्लो होने के लिए एक और करेंट आइटम होना चाहिए, दूसरी ओर फिक्स्ड आइटम होना चाहिए। दोनों ओर यदि फिक्स्ड आइटम है फंड का फ्लो नहीं होगा, दोनों ओर करेंट आइटम है फंड का फ्लो नहीं होगा। एक और करेंट एक और फिक्स्ड आइटम होगा तभी फंड का फ्लो होगा। तो गुडविल का पर, परचेज जब डिबेंचर के बदले किया जा रहा है तो दोनों ओर फिक्स्ड आइटम है, इसलिए कोई फंड का फ्लो नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कोष प्रवाह विवरण के अंतर्गत कोष शब्द का अर्थ क्या है? रोकड़, कैश, चल संपत्तियां करेंट एसेट, चल दायित्व करेंट लायबिलिटी, या चल संपत्ति माइनस चल दायित्व current asset minus current liability. तो अभी मैंने बताया है कि फंड का मतलब होता है वर्किंग कैपिटल और वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है current asset minus current liability. Option number D आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है, कोष का प्रवाह होता है जब लेनदार को रोकड़ में भुगतान होता है, देनदारों से रोकड़ प्राप्त होती है, नकद में मशीनरी का क्रय होता है। तो देखो लेनदार जो है ये भी करेंट आइटम है, रोकड़ भी करेंट आइटम है, दोनों साइड में करेंट आइटम आ रहे हैं, फंड का फ्लो नहीं होगा। बी ऑप्शन में देखो देनदार करेंट एसेट है, कैश भी करेंट एसेट है, दोनों करेंट आइटम है, यहाँ पर भी फंड का फ्लो नहीं होगा। लेकिन नकद में मशीनरी का क्रय किया तो एक और नकद यानी कि एक करेंट आइटम हमारे पास से जा रहा है, दूसरी ओर मशीनरी यानी एक फिक्स्ड आइटम हमारे पास आ रहा है, तो यहाँ पे फंड का फ्लो होगा। और यही पूछा है कि कोष का प्रवाह कब होता है? जब नकद में मशीन को खरीदा जाता है तब फंड का प्रवाह होता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, देनदारों यानी व्यापारिक प्राप्य से रोकड़ प्राप्ति का प्रभाव होगा। तो यहाँ पे भी वही बात है, देनदार भी एक करेंट एसेट है और दूसरी ओर जो है रोकड़ मिल रही है, कैश मिल रहा है, वो भी करेंट एसेट है। तो दोनों ओर जब करेंट आइटम होंगे तो फंड का फ्लो नहीं होगा। यहाँ पे भी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, नो फ्लो ऑफ फंड, कोष का कोई प्रवाह यहाँ पे नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बताइए निम्नलिखित में से कौन सा लेन देन कोष प्रवाह को प्रभावित करता है, यानी किस लेन देन से कोष प्रवाह होगा। ऑप्शन नंबर ए है दोनों चालू खातों को प्रभावित करने वाला एक लेन देन, तो करेंट अकाउंट को प्रभावित करने वाला लेन देन कोष का प्रवाह नहीं करेगा।
चालू और गैर चालू खातों को प्रभावित करने वाला एक लेन देन, a transaction affecting current and non current account. तो ये बी ऑप्शन आपका सही है। और सी में दिया हुआ है दोनों और गैर चालू खातों को प्रभावित करने वाला लेन देन, यानी दोनों ओर फिक्स्ड आइटम हो तो भी फंड का फ्लो नहीं होता है। तो ए और सी आपका गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। फंड का फ्लो होने के लिए एक और करेंट आइटम, एक और फिक्स्ड आइटम होना जरूरी है। एसेट लाइबिलिटी दोनों में कोई भी हो सकता है। यदि एसेट होगा तो एक एसेट कम होगी, एक एसेट बढ़ेगी, और एसेट लाइबिलिटी दो अलग अलग चीज़ें होंगी, तो एक और एसेट बढ़ेगा, दूसरी ओर लाइबिलिटी बढ़ेगी, यानी अपोजिट डायरेक्शन में चलेगा। लेकिन दोनों ओर करेंट आइटम या दोनों ओर फिक्स्ड आइटम होने पे फंड का फ्लो नहीं होगा। एक और फिक्स्ड आइटम और एक और करेंट आइटम होना जरूरी है। अगला प्रश्न है, अल्पकालीन प्रतिभूतियों में विनियोग का विक्रय है। फिर वही प्रश्न आ गया, अल्पकालीन प्रतिभूति की बात हो रही है, इसमें विनियोग का विक्रय किया जा रहा है। तो विनियोग का विक्रय जब करेंगे तो कैश हमारे पास से आएगा, यानी करेंट एसेट हमारी बढ़ेगी। दूसरी ओर से अल्पकालीन प्रतिभूति दिया है, तो अल्पकालीन प्रतिभूति यानी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट भी एक करेंट एसेट होती है। एक करेंट एसेट घट रही है, दूसरी करेंट एसेट बढ़ जा रही है, दोनों ओर करेंट आइटम है, फंड का कोई फ्लो नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे भी आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा व्यवहार कोष का उपयोग नहीं माना जा सकता? परिचालन से हानि, लॉस बाई ऑपरेशन, लाभांश का नकद भुगतान, payment of dividend in cash, पूंजी का नकद में शोधन, redemption of capital in cash, या नकद के लिए गैर चालू संपत्ति का विक्रय, sales of non current asset for cash. तो देखो यहाँ पे जब sales of non current asset करेंगे तो कैश हमारे पास आएगा ना, और जब कैश आएगा तो ये तो सोर्स ऑफ फंड होगा, यूज ऑफ फंड तो होगा नहीं। यहाँ पे ऑप्शन पढ़ते ही समझ में आ गया कि ये सोर्स ऑफ फंड है, यूज ऑफ फंड नहीं है, क्योंकि फंड हमारे पास आ रहा है। कोई पुरानी संपत्ति यदि हम फिक्स्ड एसेट को बेच रहे हैं, उसके बदले में कैश के रूप में या डेटर्स के रूप में एक करेंट एसेट आ रही है, तो फंड का फ्लो भी होगा, लेकिन ये फंड का आना है, जाना नहीं है, यूज ऑफ फंड नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फंड की उत्पत्ति हो सकती है चालू संपत्ति और गैर चालू संपत्ति के मध्य लेन देन से, सही बात है, हो सकती है। चालू संपत्ति और चालू दायित्वों के मध्य लेन देन से नहीं होगी। गैर चालू संपत्ति और अस्थायी दायित्वों के मध्य लेन देन से नहीं होगी, दोनों और फिक्स्ड आइटम है और उपर्युक्त सभी तो होगा ही नहीं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। आया समझ में? बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब हमारा Cash Flow Statement का क्वेश्चन आ गया। रोकड़ प्रवाह विवरण तैयार किया जाता है। Cash flow statement is prepared from balance sheet, profit and loss account, additional information या ऑल ऑफ the above. तो देखो, Cash Flow Statement बनाते वक्त हम बैलेंस शीट, पीएल अकाउंट दोनों का यूज करते हैं और कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी इसमें यूज की जाती है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रोकड़ प्रवाह विवरण में ब्याज की मद को कहाँ दिखाया जाता है? Operating activity, investing activity, financing activity या बोथ बी एंड सी। तो देखो, ऑपरेटिंग एक्टिविटी वो होती है जो रोज़मर्रा के बिजनेस के कामकाज को चलाने के लिए जो हम खर्च करते हैं या आमदनी कमाते हैं, ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आता है। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का मतलब होता है जब हम कोई फिक्स्ड एसेट वगैरह खरीदते हैं या कहीं पे पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कही जाती है। और फाइनेंसिंग एक्टिविटी का मतलब होता है जब हम पूंजी जुटाते हैं या फंड पैसा जुटाते हैं, जैसे हमने शेयर इशू किया, डिबेंचर इशू किया, लोन लिया, ये सब फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आता है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कह रहा है ब्याज की मद कहाँ दर्शाई जाएगी, तो ब्याज ऑपरेटिंग एक्टिविटी में तो आएगा ही नहीं। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आ सकता है कि भाई हमने कहीं इन्वेस्टमेंट किया और बदले में हमें ब्याज मिल गया, तो बी में आ सकता है। फाइनेंसिंग की एक्टिविटी में भी आएगा, जब हम डिबेंचर इशू करेंगे, किसी को से उधार पैसा लेंगे तो ब्याज हमें देना भी पड़ेगा, तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में भी आ सकता है और फाइनेंसिंग एक्टिविटी में भी आ सकता है। इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब होगा कि इंटरेस्ट को जो है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी या फाइनेंसिंग एक्टिविटी में शामिल किया जा सकता है, ले, लेकिन ये कभी भी ऑपरेटिंग एक्टिविटी में शामिल नहीं हो सकता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोकड़ का अंतर्वाह नहीं है? Which of the following is not a cash inflow. Inflow मतलब जिससे कैश हमारे पास आता हो। कौन सी ऐसी एक्टिविटी है जिससे हमारे पास कैश नहीं आएगा? तो देखो, देनदारों में कमी, देनदार में कमी कब होगी? जब देनदार हमें पैसे का भुगतान कर देंगे, कैश आएगा। अंशों का निर्गमन, शेयर इशू करेंगे तो शेयर इशू करने के बदले में भी हमें पैसा मिलेगा, ये भी रोकड़ अंतर्वाह इसमें भी होगा। लेनदारों में कमी, यानी जिन्हें हमें पेमेंट देना था उस अमाउंट में कमी हो गई, तो निश्चित तौर पे वहाँ पे हमने कैश को पेमेंट किया होगा, और कैश पेमेंट करने का मतलब है कि कैश का आउटफ्लो हो रहा है, ठीक है। तो ये इनफ्लो नहीं पूछ रहा है कि कौन सा कैश का इनफ्लो नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी ही सही हो जाएगा, क्योंकि ये कैश का इनफ्लो नहीं है, आउटफ्लो है।
चौथा ऑप्शन भी देख लेते हैं भाई, कोई भी ऑप्शन छोड़ना नहीं है क्वेश्चन करते वक्त, कंफ्यूज करने के लिए भी ऑप्शन दिए जाते हैं, तो चारों ऑप्शन को पढ़ना है। आपको पता चल गया कि ऑप्शन सी सही है, लेकिन उसके बाद भी ऑप्शन डी पढ़ना जरूरी है, हो सकता है यहाँ पे कुछ फंसाया हुआ हो। देख लिया जाए, गैर चालू संपत्तियों की बिक्री, तो गैर चालू संपत्ति यानी फिक्स्ड एसेट, जब फिक्स्ड एसेट को बेचेंगे तो भी कैश इनफ्लो होगा, तो ऑप्शन नंबर डी भी सही नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी ही आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रोकड़ का बहिर्वाह नहीं है, यानी किसमें कैश आउटफ्लो नहीं हो रहा है, यानी या तो इनफ्लो हो रहा हो या कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा हो। ठीक है, तो व्यापारिक देय, व्यापारिक प्राप्य, रहतिया में वृद्धि या पूर्वदत्त व्ययों में वृद्धि। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही जवाब होगा कि व्यापारिक देय, ट्रेड पेबल यदि इंक्रीज कर रहे हैं तो कैश आउटफ्लो नहीं होगा, इनफ्लो होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, पूर्वदत्त व्ययों की राशि में वृद्धि का परिणाम क्या होगा? Decrease in cash, increase in cash, no effect on cash और नन ऑफ these. तो देखो, प्रीपेड एक्सपेंसेज कब बढ़ेगा? जब कोई एक्सपेंसेज हमने एडवांस में कर दिया हो तभी तो प्रीपेड एक्सपेंसेज आएगा, उसकी अमाउंट को वृद्धि होगी। और जब खर्चा हम एडवांस में कर रहे हैं तो हमारे पास कैश कम होगा कि नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रोकड़ प्रवाह विवरण आधारित है लेखांकन के रोकड़ के आधार पर, लेखांकन के उपार्जन आधार पर या इनमें से किसी आधार पर नहीं। तो Cash Flow Statement कभी भी कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग के आधार पर बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लेखांकन मानक तीन के अनुसार रोकड़ प्रवाह विवरण बनाना आदेशात्मक है यानी मैंडेटरी है। Cash flow statement according to A S three is mandatory to all enterprises, companies listed in stock exchange, enterprises having turnover exceeding, ये फिफ्टी करोड़ होगा। ठीक है, यहाँ कट गया है, ये फिफ्टी करोड़ होगा। और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है बी और सी दोनों को, तो देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही होगा। जो कंपनियाँ या तो शेयर मार्केट में लिस्टेड है या फिर उनका एनुअल टर्नओवर पचास करोड़ रुपए से ज़्यादा है, ऐसी कंपनी को Cash Flow Statement बनाना जरूरी है लेखांकन मानक तीन के अनुसार। ठीक है, बाकी कंपनियों को ये ज़रूरी नहीं होता है।
इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा और आप लोगों को इससे लाभ मिलेगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि जब भी आपको नई वीडियो आए उसकी जानकारी मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।